लोकसभा के दृष्टिकोण से बिहार कितना महत्वपूर्ण है, इस बात का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब से लोकसभा चुनाव 2024 की घोषणा हुई है तब से तमाम केंद्रीय मंत्री से लेकर नरेंद्र मोदी तक यहां पे बिहार में आ रहे हैं और ये बार-बार अपील कर रहे हैं कि आप हमें वोट दें। पिछली बार एनडीए गवर्नमेंट में उनतालीस सीटें एनडीए के खाते में गई थी बिहार से, और इस बार ये वादा कर रहे हैं, ये कयास लगा रहे हैं, ये घोषणा कर रहे हैं कि इस बार हम 40 की 40 सीटें बिहार में जीतेंगे। और इसी बीच अमित शाह जो कि केंद्रीय गृह मंत्री हैं वो कटिहार पहुंच गए और वहां पे आके उन्होंने क्या जानदार शानदार भाषण दिया है और वहां पे इस बात का ख्याल भी रखा कि सीमांचल क्षेत्र के मुसलमानों को कैसे लुभाया जा सके। नमस्कार, मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। आज बात करने वाले हैं अमित शाह के कटिहार रैली के बारे में। अमित शाह कटिहार पहुंचे और मंच साधा, साझा किया मुख्यमंत्री nitish kumar के साथ। nitish kumar भी काफी बढ़ पे लालू और राबड़ी को आड़े हाथ लिया और उन्होंने कहा कि भाई इस बार जब आप वोट डालने जाइएगा तो ध्यान रखिएगा कि 15 साल पहले क्या स्थिति थी बिहार की, और ये जो 15 साल पहले का सरकार था सिर्फ हस्बैंड और वाइफ का सरकार था, यानी सिर्फ पति पत्नी का सरकार था, और जब हम आए तब विकास का सरकार शुरू हुआ, तब विकास के लिए काम करना हमने शुरू किया। इस बीच जब अमित शाह ने अपना भाषण देना शुरू किया और वो माइक के ऊपर आए तो एक भी जगह मंदिर का जिक्र करते हुए नजर नहीं आए, एक भी जगह सीएए और एनआरसी का जिक्र करते हुए नजर नहीं आए, वो एक जगह भी राम मंदिर का जिक्र करते हुए न-, नजर नहीं आए, हिंदुत्व का जिक्र करते हुए नजर नहीं आए। जबकि आपने देखा होगा कि अमित शाह कहीं रैली कर रहे होते हैं तो ये सब बातें बहुत आम होती है और हर भाषण में वो इन सब बातों का जिक्र करते हुए नजर आते हैं। लेकिन बात सीमांचल क्षेत्र की थी तो वो बखूबी जानते हैं कि यहां पे मुसलमान आबादी क्या कर सकती है और उनके लिए मुस्लिम वोटर्स कितना जरूरी है। उन्होंने इस बात का भी ध्यान रखा कि जेडीयू के जो सॉफ्ट मुस्लिम वोटर हैं वो कहीं ना बिदक जाएं और इसका पूरा पूरा ख्याल रखते हुए अपने भाषण को बड़े संयमता के साथ पेश किया, जिसमें उन्होंने बिहार में विकास की बात की और डबल इंजन के सरकार की बात की। उन्होंने कहा कि भाई अगर आप हमें वोट देते हैं, अगर कमल खिला तो बहुत बेहतर डबल इंजन की सरकार मिलेगी और जो हमारे अधूरे काम हैं हम उसे पूरा करेंगे। लेकिन अगर आपने हाथ और लालटेन का साथ दिया तो दंगा होगा, खून खराबा होगा और वो वापस से वही स्थितियां आपको देखने को मिल जाएगी जो 15 साल पूर्व की स्थितियां थी। उन्होंने भी जमकर राबड़ी देवी और lalu yadav पे निशाना साधा और कहा आप भूलिएगा मत कि 15 साल पहले बिहार की स्थिति क्या थी और अब नीतीश के आने के बाद कितना सुधार हुआ है। मैं आपको बता दूं कि वो इस भाषण में, इस बातों में अपनी एक राजनीति सफलता को भुनाने में कामयाब होने की एक लगातार जीत और कोशिश करते नजर आ रहे हैं। पिछले डेढ़ सालों में 5 चुनाव, चुनावी सभा कर चुके हैं अमित शाह सीमांचल के क्षेत्र में, वो लगातार सीमांचल के क्षेत्र में जा रहे हैं और इस बार जब वो सीमांचल के क्षेत्र में गए तो बीजेपी वालों का भी कहना है कि भाई इसका बहुत प्रभाव पड़ने वाला है। एनडीए नेता कह रहे हैं कि भाई इनके आने से दो जो जोश है वो दो गुना चौगुना बढ़ गया है और अब हम और अच्छे से काम करने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि कटिहार से दुलालचंद गोस्वामी जो है वो एनडीए के टिकट पे चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन स्थिति अभी साफ नहीं हुई है। मैं आपको बता दूं सीमांचल का यह इलाका कितना खास है और यहां पे मुस्लिम वोटर कितना ज्यादा मजबूत पक्ष रखते हैं, इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किशनगंज सीमांचल के क्षेत्र में आता है और वहां पे सड़सठ प्रतिशत मुस्लिम वोटर हैं, यानी सड़सठ एक मुश्त जहां वोट हुआ वहीं सरकार बन जाएगी, वहीं लोकसभा सांसद का निर्णय हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि स्थिति कुछ ऐसी है कि किशनगंज में सड़सठ परसेंट, उसके बाद कटिहार की अगर बात करें जहां पे भाषण दे रहे थे अमित शाह, इकतालीस प्रतिशत मुस्लिम आबादी है। उसके बाद अररिया जो कि सीमांचल के क्षेत्र में आता है, बत्तीस प्रतिशत यहां पे भी मुसलमान आबादी है। और purnia जो अभी यहां पे मामला थोड़ा गंभीर बना हुआ है, जब से pappu yadav ने ऐलान कर दिया कि भाई वो निर्दलीय चुनाव लड़ने वाले हैं, यहां पे तीस प्रतिशत मुसलमान वोटर हैं। और इस तरीके का ये सीमांचल क्षेत्र रहा है जहां पे मुसलमान वोटरों का दबदबा रहा है। इस वजह से अमित शाह आते हैं, भाषण देते हैं और अपने एक शानदार भाषण के लिए जाने जाते हैं, हमेशा से हिंदुत्व की बात करते हैं, लेकिन सीमांचल के क्षेत्र में आके उनके बोल बदल जाते हैं और वो विकास की बातें करने लग जाते हैं, वो बदलाव की बातें करने लग जाते हैं, वो बेहतरी की बातें करने लग जाते हैं, लेकिन राम मंदिर, हिंदुत्व और बाकी चीजों का जिक्र वो एक बार भी करते नजर नहीं आ रहे हैं। इसका मतलब साफ है कि सीमांचल क्षेत्र के वहां के मुस्लिम वोटरों को रिझाने और भुनाने का एक बहुत ही अच्छा प्रयास करते हुए नजर आ रहे हैं अमित शाह, और वो अपने आप की छवि, बीजेपी की छवि सुधारने में भी लगे हैं। उधर nitish kumar भी ये काम कर रहे हैं। nitish kumar भी कह रहे हैं कि भाई जब हम इनके साथ सरकार में थे, यानी एनडीए जब गठबंधन सरकार में थी, मैंने मुसलमानों के लिए कितने लॉ पारित किए, कितने काम किए, लेकिन एक बार भी एनडीए में बीजेपी ने दखलंदाजी नहीं की, एक बार भी नहीं रोका। मतलब बीजेपी भी समर्थन करती है मुसलमानों का, मुसलमान वोटरों का। बाकी इसके ऊपर आप क्या सोचते हैं, आपके विचार में क्या आ रहा है, आप अमित शाह की इस रैली को, इस कटिहार रैली को, इस चुनावी रैली को कैसे देख रहे हैं, कमेंट करके अपना राय हमें जरूर दीजिएगा। बाकी मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction.